NCERT पुनर्विलोकन की श्रृंखला में आज हम इतिहास विषय की कक्षा आठ की एनसीईआरटी के अध्याय दो पर व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है का रिव्यू करने जा रहे हैं। दोस्तों, पिछले NCERT की इतिहास की किताब में हमने पढ़ा कि किस प्रकार से जो मध्यकाल था और जो उत्तर काल है, अर्थात जो आधुनिक हमारा काल है या औपनिवेशिक युग जिसे मैं कहना ज़्यादा पसंद करूँगा, तो जो औपनिवेशिक युग है उसके बीच के जो बीच का एक ट्रांसफॉर्मेशन का जो एक काल रहा, जिसमें हमने देखा कि जब मुगल वंश के पतन के साथ साथ क्षेत्रीय शक्तियाँ किस प्रकार से उभरी, और वो चीज़ इसलिए पढ़ना इम्पोर्टेंट था, जानना इम्पोर्टेंट था, क्योंकि आधुनिक जो इतिहास है, औपनिवेशिक जो युग है, उसकी पूरी की पूरी जो कहानी है वो उसी बेस पर आगे बढ़ती है। इसके बाद में इस चैप्टर से हमें बेसिकली कंपनी का पूरा का पूरा इतिहास पढ़ने को मिल जाएगा। यानी कि ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा ज़रूर है, लेकिन आधुनिक भारतीय इतिहास का कंपनी से जुड़ा हुआ जितना का पूरा का पूरा पोर्शन है वो इस चैप्टर से हमारा कवर हो जाएगा। दोस्तों, NCERT में अगर हम इतिहास विषय में बात करें तो जैसे जैसे मैं आगे पढ़ता हुआ NCERT को जा रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि NCERT की इतिहास विषय की जो NCERT है, इसकी अपनी एक महत्ता है, इसका एक अपना इम्पैक्ट है। और आगे के चैप्टर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये चैप्टर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे इस चैप्टर की परतें खुलती जाएंगी आप देखेंगे कि चैप्टर हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। हम सब जानते हैं कि जो मुगल बादशाहों में जो औरंगजेब था वो आखिरी शक्तिशाली बादशाह था। जब 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई तो बहुत सारे जो मुगल सूबेदार थे और जो बड़े बड़े जमींदार थे उन लोगों ने अपनी ताकत दिखाना आरंभ कर दिया। बहुत सारे लोगों ने क्षेत्रीय रियासतें जो थी रियासतें जो थी उनको कायम किया और एक ताकतवर क्षेत्रीय रियासतों के रूप में वो सामने उभर करके आए, जिसके बारे में हमने पढ़ा था, जिसमें हमने पूरा का पूरा जो दक्कन का हिस्सा है, हैदराबाद, इसके अलावा जो बंगाल है और जो अवध है, किसके किसके नेतृत्व में स्वतंत्र हुआ, कब कब स्वतंत्र हुआ, क्या क्या सिचुएशंस रही, ये सब हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। और वो सारे वीडियोज़ जो हैं वो अवेलेबल भी हैं, तो वो सारे वीडियो आप देख सकते हैं पहले वाले। केप ऑफ गुड होप एक ऐसा स्थान है जिसके बारे में हम बहुत सुनते रहते हैं। अब आज हम मैप में देख लेते हैं केप ऑफ गुड होप कहाँ पे, तो ये है केप ऑफ गुड होप, जिसे कुमारी आशा अंतरीप कहा जाता है। पूर्व में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन दोस्तों कुछ इस तरह से हुआ कि सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने तत्कालीन जो महारानी थी वो कौन थी, वो थी एलिजाबेथ प्रथम, नाम याद रखना है, एलिजाबेथ प्रथम से एक इन्होंने चार्टर हासिल किया, एक इजाज़तनामा हासिल किया, जिसमें कंपनी को पूरब में व्यापार करने का एकाधिकार मिल गया था। एकाधिकार का तात्पर्य होता है कि एक अकेले का अधिकार, अर्थात इस जिस कार्य के लिए इन्हें एकाधिकार मिला है वो कार्य कोई दूसरा व्यक्ति नहीं कर सकता है या कोई दूसरी कंपनी नहीं कर सकती थी।
उसी ज़माने में वाणिज्यिक कंपनियाँ मोटे तौर पर प्रतिस्पर्धा से सामान बेच करके ही मुनाफा कमा सकती थी। तो अगर कोई प्रतिस्पर्धी ना हो तो वो सस्ती चीज़ें खरीद करके ज़्यादा कीमत पर बेच सकते थे। ऐसे में इन्होंने व्यापारिक एकाधिकार हासिल करना ज़रूरी समझा और व्यापारिक एकाधिकार को हासिल भी किया। लेकिन जब तक इंग्लैंड का जहाज़ दक्षिण अफ्रीका के पश्चिमी तट को छोड़ते हुए केप ऑफ गुड होप का चक्कर लगाकर हिंद महासागर तक पहुँचता, तब तक पुर्तगालियों ने भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिति क्या की, दर्ज करा दी। अब वे लोग गोवा में अपना ठिकाना बना चुके थे। तो पुर्तगाली अपना ठिकाना अंग्रेजों के आने के समय पुर्तगाली अपना ठिकाना कहाँ बना चुके थे? गोवा में बना चुके थे। दोस्तों, आधुनिक इतिहास में मैं थोड़ी सी चर्चा यहाँ पर आपसे करना चाहूँगा। तमाम सारी जो वन लाइनर किताबें उपलब्ध हैं, जो मार्केट में जो भी कंपटीशन के लिए, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इतिहास विषय की किताबें उपलब्ध हैं, उन सबसे हम पढ़ते हैं। एग्जाम के टाइम पे चीज़ें हमें याद भी रहती हैं और फिर भूलना, याद करना, याद करना, भूलना चलता रहता है, हमारा बना रहता है। द रीज़न बिहाइंड इट की चीज़ें फैक्चुअल ज़्यादा हैं और फैक्ट कितना आप मेमोराइज रख सकते हैं उसकी एक कैपेसिटी है हर व्यक्ति के दिमाग की, उससे ज़्यादा नहीं। क्योंकि हमें बाकी सारे विषयों को भी बहुत गहन चिंतन और गहन अध्ययन के साथ में पढ़ना है, ऐसे में हम एक ही सब्जेक्ट को पढ़ करके बार बार रिवीजन कर पाएंगे, ये सोचना भी खुद से बेईमानी करना होगा। NCERT की खास बात ये है चूँकि छोटी क्लासेस के लिए लिखी गई हैं, ऐसे में बहुत इन डिटेल और बड़ा सुव्यवस्थित तरीके से लिखी गई हैं। तो कुछ चीज़ें ज़रूर ऐसी हैं जिन्हें एलिमिनेट किया जा सकता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो एक कहानी के रूप में गूंथ देती हैं, जिससे आपको पूरा का पूरा जो इतिहास है वो बिल्कुल जुबान पर आपकी एकदम रटा हुआ होगा, क्योंकि आपको वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो एक ऑर्डर में पता होंगी, एक सलीके से, एक तरीके से पता होंगी। तो जब अंग्रेज आए तो उसके पहले पुर्तगाली लोग केप ऑफ गुड होप से जब तक वो पहुंचते, पुर्तगाली लोग पश्चिमी तट पर आ चुके थे। कहाँ पर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई थी? पश्चिमी तट पर। और गोवा में उन्होंने अपना एक ठिकाना भी बना लिया था। पुर्तगाली जो खोजी यात्री थे वास्को डी गामा साहब, उन्होंने नाइन, 1498 में पहली बार भारत पहुंचकर इस समुद्री मार्ग का पता लगाया था। तो अंग्रेजों ने एलिजाबेथ प्रथम से एक व्यापारिक एकाधिकार पत्र हासिल किया पूर्व में व्यापार का, लेकिन इसके पहले भी यहाँ आकर के व्यापार कर पाते, पुर्तगाली लोग यहाँ पर पहले ही पहुँच गए। और जब सेवनटीन्थ सेंचुरी आई, अर्थात जब सत्रहवीं शताब्दी आई, तो उसकी शुरुआत में जो डच थे वो लोग भी हिंद महासागर में व्यापार की संभावनाएं तलाशने में लग गए और कुछ समय बाद में फ्रांसीसी व्यापारी भी सामने आ गए। तो आप देखिए यहाँ पर चार पांच शक्तियाँ बड़ी बड़ी हो गई हैं। एक तो हमारे पुर्तगाली आ चुके हैं, दूसरे हमारे जो अंग्रेज हैं, ब्रिटिश हैं, ब्रिटिशर्स आ चुके हैं। इसके बाद में सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत तक डचों ने भी प्रयास किया और उसके थोड़े समय बाद में फ्रांसीसी लोग भी यहाँ पर आ गए। तो ये तमाम सारी शक्तियाँ थी, तमाम सारे लोग व्यापारी थे जो लोग पूर्व की तरफ व्यापार करने के लिए आए।
अब सबसे बड़ी समस्या यह थी कि सारी जो कंपनियाँ थी वो एक ही तरीके का सामान खरीदना चाहती थी। अब यूरोप के बाजार में भारत से जो बना हुआ सूती कपड़ा था, रेशम था, इनकी ज़बरदस्त मांग थी। इसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी, इन सब की भी मांग रहती थी। तो यूरोपीय कंपनियाँ जो थी इस बढ़ती प्रतिस्पर्धा से भारतीय बाजारों में इन कीमत, इनकी वस्तुओं की कीमत क्या होने लगी, बढ़ने लगी। और ऐसी सिचुएशन में व्यापारिक कंपनियों को फलने फूलने का एकमात्र रास्ता यह बचा कि वे अपनी प्रतिस्पर्धी कंपनियों को ख़त्म कर दें। तो जब कभी-कभी मन में विचार आता है कि क्या एक ऐसा रीजन था कि जो आपस में कंपनियों ने लड़ना आरंभ कर दिया। सिचुएशन ये थी चूँकि डिमांड एक ही चीज़ की थी, ऐसे में जब सप्लाई कम होने लगी तो चीज़ों के रेट ऊपर बढ़ने लगे। अब ज़रूरी हो गया था कि बाकी सारी प्रतिस्पर्धी कंपनियों को समाप्त कर दिया जाए ताकि एक कंपनी व्यापारिक एकाधिकार स्थापित कर चुके और मनमाने दामों पर सामान खरीद कर मनमाने दामों पर बेच सके। ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल में किस प्रकार से व्यापार शुरू करती है, अब यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो जो पहली इंग्लिश फैक्ट्री थी वो 1651 में हुगली नदी के किनारे स्टार्ट हो गई। तो जो पहली इंग्लिश फैक्ट्री थी वो 1651 में हुगली नदी के किनारे स्टार्ट हुई। फिर कंपनी के व्यापारी सबसे पहले अपना काम यहीं से चलाते थे। इन व्यापारियों को उस ज़माने में फैक्टर कहा जाता था। फैक्ट्री में, इस फैक्ट्री में एक वेयर हाउस था जहाँ निर्यात होने वाली चीज़ों को, अर्थात जो एक्सपोर्ट होने वाली चीज़ें हैं, वहाँ पर उन चीज़ों को क्या किया जाता था, जमा किया जाता था और यहीं पर उनके दफ्तर में कंपनी के अफसर बैठा करते थे। सोलह सौ छियानबे में कंपनी ने आबादी के चारों तरफ एक किला बनाया और दो साल बाद उन्होंने मुगल अफसरों को रिश्वत देकर तीन गांवों की जमींदारी भी क्या की, खरीद ली। इनमें से एक गांव था कालीकाता, इस यही जो बाद में कलकत्ता के नाम से जाना गया, जिसे अब कोलकाता कहा जाता है। तो कंपनी को बिना शुल्क चुकाए तमाम सारे व्यापार करने के फरमान जारी हुए और इस तरह से कंपनी ज़्यादा रियायतें हासिल करने और पहले से जो मौजूद अधिकार थे उनमें ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि करने के लिए सदैव प्रयासरत रहती थी। अब बात करेंगे व्यापार से युद्धों तक की। व्यापार के लिए तमाम सारी छूटें मिलने के बाद में कैसे युद्ध स्टार्ट हुए, यहाँ पर रॉबर्ट क्लाइव का एक चित्र दिखाया गया है। तो एटीन्थ सेंचुरी के स्टार्ट में कंपनी और बंगाल के नवाबों के बीच में टकराव स्टार्ट हो गया। कब? अठारहवीं सदी में जो कंपनी थी और जो बंगाल के नवाब थे, जैसे कि हमने देखा था कि बंगाल जो था वो मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में स्वतंत्र हो गया था। ऐसे में जो बंगाल के नवाब थे उनके बीच में और जो कंपनी थी उनके बीच में व्यापारिक जो संबंध थे उसके बाद में एक हितों का टकराव बढ़ता गया। और जब औरंगजेब की मृत्यु हुई तो उसके बाद में बंगाल जो थे वो नवाब, बंगाल के जो नवाब थे वो अपनी ताकत दिखाने लगे। मुर्शिद कुली खां के बाद में जो अलीवर्दी खां साहब आए और उनके बाद में जो सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने, ये सारे के सारे काफ़ी पावरफुल शासक थे, काफ़ी शक्तिशाली शासक थे। तो उन्होंने क्या किया कि चूँकि उन्हें राजस्व का नुकसान हो रहा था, ऐसे में उन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया। अब व्यापार का अधिकार देने के बदले कंपनी से नजराने की मांग की और उन्हें सिक्के ढालने का अधिकार नहीं दिया। किसे नहीं दिया गया सिक्के ढालने का अधिकार? ब्रिटिश कंपनियों को।
और उनकी किलेबंदी को बढ़ाने से भी रोक दिया गया। तो कंपनी पर धोखाधड़ी का आरोप लगाया और उन्होंने दलील दी कि इसकी वजह से बंगाल सरकार की राजस्व वसूली कम होती जा रही है और नवाबों की ताकत कमज़ोर पड़ रही है। कंपनी टैक्स चुकाने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। ऐसे में उनके अफसरों ने अप, अपमानजनक चिट्ठियाँ लिखी और नवाब व उनके अधिकारियों को अपमानित करने का प्रयास किया गया। इस तरीके से जो टकराव था वो बंगाल में नवाब और ब्रिटिश कंपनी के बीच में हो गया। और इसी के बाद में फिर एक महत्वपूर्ण युद्ध होता है 1756 में, जिसे हम कहते हैं प्लासी का युद्ध। 1756 में जो अली वर्दी खां की मृत्यु हुई, तब उसके बाद में सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। बंगाल के नवाब बनते ही कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफ़ी भय हुआ। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसा कठपुतली नवाब चाहती थी जो उसे व्यापारिक रियायतें और अन्य सुविधाएँ आसानी से दे और इन सब चीज़ों में आनाकानी न करे। चूँकि कंपनी ने यह प्रयास किया कि सिराजुद्दौला के प्रतिद्वंदियों में किसी को नवाब बना दिया जाए, लेकिन इसमें कंपनी को कामयाबी नहीं मिली और जवाब में सिराजुद्दौला ने हुक्म दिया कि कंपनी उनके राज्य में राजनीतिक मामलों में टांग अड़ाना बंद कर दे, किलेबंदी रोके और बाकायदा राजस्व चुकाए। जब दोनों पक्ष पीछे हटने को तैयार नहीं हुए तो सिराजुद्दौला अपने तीस हज़ार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाज़ार में स्थित इंग्लिश फैक्ट्री पर हमला बोला और उस पर कब्जा कर लिया। नवाब की फौजों ने कंपनी के अफसरों को गिरफ़्तार किया, गोदामों पर ताला डाला, अंग्रेज़ों के हथियार छीन लिए और अंग्रेज़ों के जहाज़ों को घेरे में ले लिया। इसके बाद नवाब ने कंपनी के कलकत्ता स्थित किले पर कब्जे के लिए उधर का रुख किया। कलकत्ता के हाथ से निकल जाने की खबर सुनने पर मद्रास में तैनात कंपनी के अफसरों में भी ने भी रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सेनाओं को रवाना कर दिया। इस सेना को नौसैनिक बेड़े की मदद मिल रही थी। इसके बाद नवाब के साथ लंबे समय तक सौदेबाजी चली और आखिरकार 1757 अर्थात सत्रह में रॉबर्ट क्लाइव ने प्लासी के मैदान में सिराजुद्दौला के खिलाफ कंपनी की सेना का नेतृत्व किया। नवाब सिराजुद्दौला की हार का एक बड़ा कारण उसके सेनापतियों में एक सेनापति जिसमें मीर जाफ़र की कारगुजारियाँ भी थी। मीर जाफ़र की टुकड़ियों ने इस युद्ध में हिस्सा नहीं लिया। रॉबर्ट क्लाइव ने यह कहकर उसे अपने साथ मिला लिया कि सिराजुद्दौला को हटाकर मीर जाफ़र को नवाब बना दिया जाएगा। तो आंतरिक राजनीति में भी कंपनी और उसके अधिकारियों ने पूरी तरीके से उन तमाम चीज़ों का उपयोग किया जिनके माध्यम से वो सत्ता में स्थापित हो सकते थे और अपनी जो व्यापारिक कंपनी थी उसका एकाधिकार स्थापित कर सकते थे। तो यह कुछ इतिहास का प्रारंभ रहा जब कंपनी धीरे धीरे सत्ता में अपना हस्तक्षेप बढ़ाती गई, उसमें प्लासी के युद्ध का बड़ा महत्व है, क्योंकि वहीं से फिर प्लासी और बक्सर के युद्ध से ही मुख्य रूप से शुरुआत होती। तो ये कुछ परिस्थितियाँ बनी जिनमें पुर्तगाली, अंग्रेज, फ्रांसीसी, डच आए और व्यापारिक प्रतिस्पर्धाएँ बढ़ी और धीरे धीरे जो ब्रिटिश प्रतिस्पर्धी कंपनियाँ थीं, उन्होंने बाकी कंपनियों को पीछे छोड़ करके भारतीय सत्ता में अपनी एक पैठ स्थापित की। तो यह था इस चैप्टर का पार्ट वन। पार्ट टू में फिर हम आगे बात करेंगे इस चैप्टर से रिलेटेड चीज़ों पर। तो इस वीडियो को देख करके आप इतनी चीज़ों से तैयार कर लें और बंगाल में क्या कुछ उत्तराधिकार के क्रम रहे उस विषय में देख लें। फिर इसके बाद में आगे जो चीज़ें आएँगी उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। Thank you thank you so much.